नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं अंचित शर्मा और आप सभी का Reasi Updates में स्वागत है। चार पांच दिनों की टेंशन रियासी के लोगों के लिए एक अच्छी खबर है, एक बड़ी खबर और एक अच्छी खबर। जो भी रियासी का पॉजिटिव केस आया था उसके कांटेक्ट में जो भी हाई रिस्क कांटेक्ट थे वो सभी नेगेटिव आए हैं। हालांकि अभी प्रशासन जो रिपोर्ट्स आई हैं उसे खंगाल रहा है, लेकिन प्राथमिक जानकारी यही मिली है कि जितनी भी जो रिपोर्ट्स हैं वो सभी negative हैं। हालांकि उसमें वो सभी शख्स अभी आ चुके हैं या कईयों की रिपोर्ट पेंडिंग है, वो अभी देखना बाकी है, वो जानकारी। बड़ी खबर ये है कि रियासी के जो पार्षद हैं, रियासी के बारह पार्षद काउंसलर, वो सभी negative हैं। तो ये एक अच्छी खबर। इसके साथ ही जो या फिर परिवार वाले थे COVID-19 positive case के, वो सभी negative आए हैं। तो एक रियासी के लोगों के लिए काफ़ी बड़ी खबर है, अच्छी खबर है कि जितने भी हाई रिस्क जो लोग थे, जो पॉजिटिव केस के संपर्क में थे, उन सभी का जो टेस्ट की रिपोर्ट है वो negative आई है। तो एक अच्छी और एक बड़ी खबर। जैसा कि आप देख रहे थे पिछले चार पाँच दिनों से जब से दो नए मामले Coronavirus के पॉजिटिव पाए गए थे, उसके बाद लगातार टेंशन का माहौल पूरी रियासी में था। लोग दूसरे से, प्रशासन से, पत्रकारों से जांच पड़ताल कर रहे थे, रिपोर्ट्स के बारे में जांच रहे थे। तो अब जो खबर आई है वो बेहद ही अच्छी खबर है कि जो भी जो लोग नए जुड़े हैं उन्हें भी एक बार फिर बता दें कि जो रिपोर्ट्स आई हैं, जो हाई रिस्क जो लोग थे, जो पॉजिटिव केस के संपर्क में थे, वो सभी रिपोर्ट्स negative आई हैं और ये एक अच्छी खबर है। लोगों की टेंशन काफ़ी हद तक ख़त्म हुई होगी। हमारी प्रशासन के बड़े अधिकारियों से अभी अभी बात हुई है, उन्होंने भी बताया कि जितनी भी रिपोर्ट्स अभी तक आई हैं वो सभी negative हैं, वो सभी negative हैं और ये बेहद ही एक अच्छी खबर है, राहत देने वाली खबर है, संतोषजनक ये खबर है। काफ़ी लोग तनाव में थे, डर का माहौल भी बना हुआ था। पार्षद, जो तमाम पार्षद हैं रियासी के, उनके भी सैंपल्स लिए गए थे, लेकिन उन सभी की भी जो तमाम पार्षद हैं उनकी भी रिपोर्ट्स जो हैं वो negative आई हैं। और इसके अलावा जो परिजन थे पॉजिटिव शख्स के, उनकी भी रिपोर्ट्स जो है वो negative आई हैं। तो ये एक बेहद ही अच्छी खबर है। अब राहत की सांस लोगों ने ली है। काफ़ी दिनों से चर्चाओं का बाजार गर्म था, रिपोर्ट कब आएगी, सैंपल्स तेरह और चौदह तारीख को लिए गए।
हैं वो अब आए हैं और सभी जो नतीजे अभी तक जिला प्रशासन के पास आए हैं, उन सभी में जितने भी सैंपल्स लिए गए थे, उन सभी लोगों की जो रिपोर्ट है वो नेगेटिव आई है। तो इसके साथ जैसा कि आप जानते ही हैं कि कुल जो आंकड़ा था कोरोना पॉजिटिव का वो टोटल तीन था। एक शख्स जो पहला मामला रियासी ज़िले से आया था वो ठीक होकर अपने घर जा चुके हैं। अब दो जो एक्टिव मामले रियासी ज़िले में हैं और उनके जो दोनों मामले थे, उनके जो हाई रिस्क संपर्क जो जिनके साथ उनका सबसे ज़्यादा था, या फिर घर वालों के साथ, या फिर क्वारंटीन यहाँ, उन सभी के सैंपल लिए गए थे, जिसके बाद अब तक जितनी भी रिपोर्ट्स आई हैं वो नेगेटिव आई हैं। ये एक अच्छी और खुशखबरी है रियासी के लोगों के लिए। और आपको बता दें कि सबको इंतज़ार ये भी था कि जो बारह पार्षद रियासी के हैं, काउंसलर हैं, उनकी रिपोर्ट्स का काफ़ी लोग चिंतित थे। अगर क्योंकि ये ऐसे लोग हैं, ये प्रतिनिधि हैं जनता के जनता के प्रतिनिधि अगर ये लोगों से मिलते हैं, इस दौरान COVID-19 के दौरान इन्होंने लोगों की सेवा की, मास्क बांटने का कार्य भी इन्होंने किया, राशन बांटने का कार्य भी कहीं ना कहीं इनके जरिए ही हुआ। इसके साथ ही जो सर्विलांस कमेटीज बनाई गई हैं अलग अलग वार्ड्स में, वो कार्य भी इन्होंने किया। Door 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 to door जाकर लोगों को समझाने का, जागरूक करने का कार्य भी इन्होंने किया था। तो कहीं ना कहीं जब इन लोगों का सैंपल लिया गया तो कहीं ना कहीं लोगों के मन में एक डर बैठ गया था। लेकिन अब खुशखबरी ये है कि जितने भी तमाम पार्षद हैं, इसके अलावा जो हाई रिस्क जो परिजन हैं या फिर और जो लोग थे जो हाई रिस्क जिनके जो सैंपल सबसे पहले लिए गए थे, वो अभी तक जो भी रिपोर्ट्स आई हैं वो सारी नेगेटिव हैं। एक अच्छी और बड़ी खबर, जो लोग हमारे साथ अभी जुड़ रहे हैं उन्हें एक बार फिर बता दें कि काफ़ी बेसब्री से पिछले चार पाँच दिनों से काफ़ी तनाव का माहौल रियासी में देखने को मिल रहा था, क्योंकि हमें भी काफ़ी ज़्यादा लोग मैसेज करते थे, फ़ोन करते थे और हमें रिपोर्ट्स के बारे में पूछते थे और हम भी उन्हें इंतज़ार करने के लिए बोलते थे, लगातार इंतज़ार करने के लिए कहा जाता था, क्योंकि हम भी जब पता करते थे तो हमें भी इंतज़ार करने के लिए कहा जाता था। तो अभी-अभी कुछ देर पहले जो जानकारी मिली है उसके बाद हमने जिला प्रशासन के बड़े अधिकारियों से भी संपर्क किया, उन्होंने भी ये बताया कि अभी तक जितनी भी रिपोर्ट्स आई हैं वो सभी नेगेटिव हैं। और ख़ास बात यह है कि रियासी के जो तमाम पार्षद हैं, काउंसलर हैं, उनकी जो रिपोर्ट्स हैं वो भी नेगेटिव आई हैं। ज़्यादा जिसको खतरा माना जा सकता था, जो पॉजिटिव शख्स के परिजन थे, उनकी रिपोर्ट्स का भी लोग इंतज़ार कर रहे थे, वो भी सभी नेगेटिव आई हैं। तो अब थोड़ा लोगों का तनाव कम हुआ है, लेकिन समझें कि हम बाहर निकल सकते हैं। अब हम जो नियम नियम लागू हुए हैं उन्हें तोड़ सकते हैं। तो जो सिचुएशन है वो अभी वैसी ही बनी हुई है, जो तारबंदी की गई है इलाके में, वो आगे जिला प्रशासन क्या निर्देश देता है वो वैसे ही रहेगी या फिर उसमें कुछ बदलाव किया जाएगा, वो आने वाले समय में पता चलेगा। लेकिन अभी की जो सबसे बड़ी खबर और एक खुशखबरी रियासी के लोगों के लिए खास यही है कि जितने भी टेस्ट की रिपोर्ट्स, कोरोना टेस्ट, COVID-19 के टेस्ट की रिपोर्ट्स अभी तक आई हैं, वो सभी नेगेटिव हैं और उनमें रियासी म्युनिसिपल कमेटी के तमाम पार्षदों की रिपोर्ट भी नेगेटिव है। आगे भी COVID-19 की जो भी जानकारी होगी सबसे पहले पहुंचाने की। इसके अलावा आपको बता दें कि जो भी दिशा निर्देश आगे दिए जाएंगे प्रशासन की तरफ से रियासी को लेकर, वो भी जो खबरें होंगी आप तक पहुंचाने की जल्द से जल्द कोशिश करेंगे। अभी का जो स्टेटस है वो वैसे का वैसा बना हुआ है। आगे जो भी निर्देश प्रशासन द्वारा जारी किए जाएंगे वो आप तक Reasi Updates के माध्यम से पहुंचाते रहेंगे। कुछ लोग और नए जुड़े हैं, लगातार लोगों का जुड़ना जारी है। आपको फिर बता दें कि रियासी का जो पॉजिटिव मामला आया था उसके संपर्क में हाई रिस्क जो लोग थे उनके सैंपल्स लिए गए थे। अभी तक जो रिपोर्ट्स आई हैं वो सभी जो सैंपल्स हैं वो नेगेटिव आए हैं और ये एक बेहद ही अच्छी खबर है। इसमें म्युनिसिपल कमेटी रियासी, नगर पालिका रियासी के तमाम पार्षद भी हैं, उन सभी की रिपोर्ट्स नेगेटिव है। इसके साथ ही जो परिवार वाले थे या फिर अन्य जो रिश्तेदार, बहुत सारे रिश्तेदार, उनकी भी रिपोर्ट्स आई हैं, उनकी जो रिपोर्ट्स है वो भी नेगेटिव आई है। बेहद राहत देने वाली ये खबर है, बेहद अच्छी ये खबर है। काफ़ी दिनों से तनाव देखा जा रहा था रियासी के लोगों में, काफ़ी डर का माहौल भी कहीं ना कहीं कहा जा सकता है, क्योंकि हमें भी काफ़ी ज़्यादा लोग लगातार कॉल कर रहे थे, हम उन्हें इंतज़ार करने के लिए कह रहे थे, लेकिन अब फाइनली जो रिपोर्ट्स हैं वो आ चुकी हैं। तो जो नतीजे हैं वो नेगेटिव आए हैं और सबसे बड़ी खबर अब अभी तक की यही है। और आगे भी जो भी अपडेट होगा COVID-19 को लेकर या फिर रियासी ज़िले की अन्य खबरें भी जो होंगी वो आप तक जल्द से जल्द पहुंचाने की कोशिश करेंगे। फ़िलहाल इस लाइव वीडियो में इतना ही, मुझे दीजिए अनुमति, धन्यवाद।